अगर आप एक Android यूजर है तो आप सभी को एक दिक्कत हमेशा आती होंगी जैसे कि आप अगर Gmail यूज करते या कोई भी mail आगर आप यूज करते कई आप mail को send करते या उसके साथ कोई attached file send करते तो network problem होने के जैसे या फिर और कोई technical problem होने के जैसे वो file uploading तो होती नहीं है लेकिन आपको एक notification उपर दिखाते रहता है notification panel में कि sensing mail यानि कि आपको ऐसी show दिखाते रहता है कि वो upload हो रहा है लेकिन वो होता नहीं है मैंने भी एक attachment file भेजा तो Google को लेकिन वो गई नहीं तो उसके बाद मैंने एक second mail भेजा फिर से तो चला गया लेकिन जो second time में मैंने फर्स टाइम में जो भेजा था वो ऐसे ही मुझे sense mail करके वा पर दिखा रहा था और कुछ भी करने से वहां से हट नहीं रहा था नहीं मुझे को setting मिल नहीं कुछ तो मैंने क्या क्या उसी के लिए मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि आप उसको किस तरह स सकते हैं तो चलिए हम चलते हमारे mobile screen पर आपको बताऊंगे जो sense mail उपर में आपको दिखता है उसको किस तरह से पुरू तरह से हटा सकते है और फिर से हमारा Gmail जैसे तो इसे हम कर सकते है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है तो यह आ गया हमारे mobile के screen पर देखिए आप पर देख रहा है आपको sensing mail देखो 29 मिनिट से sensing mail हो रहा है मतलब कि आदा घंटा हो गया लेकिन अभी तक वो notification वासे गई नहीं तो आपको करना क्या है सिर्दा आप लोको जाना है एप इंफो में application इंफो में आप यहासे app management में से भी जा सकते है डिरेक्क प्लिक करके भी उस अब take me to gmail करेंगे तो अपने अब आप लॉग इन हो जाएंगे वीडियो अच्छा लगे तो like कर देना